ठीक है, तो वो प्रैक्टिस कैसे होगी तुम्हें, प्रैक्टिस होगी मतलब प्रैक्टिस कैसे होगी, प्रैक्टिस जब सॉल्व करोगे तब होगी तुम्हें प्रैक्टिस। तो क्वेश्चन सॉल्व करो। और जो बता रहा हूँ कि जो इस टाइप के जो क्वेश्चंस है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये इस टाइप का क्वेश्चन, एक तो इससे क्या होगा कि जो तुम डिटर्मिनेंट का जो प्रॉपर्टीज है वो तुम्हें याद हो जाएगा, फिर रटने की जरूरत नहीं पड़ेगा। जब तुम डिटर्मिनेंट के प्रॉपर्टीज को यूज करोगे ना, वो तुम्हें खुद से याद हो जाएगा, पहली बात। दूसरी बात क्या है कि इस टाइप के जो क्वेश्चन होंगे ना, वो IIT JEE mains advance में नहीं आएंगे। ये नहीं होगा कि ये इसके इक्वल दे रखा है प्रूफ करो। हाँ, ऐसा हो सकता है कि डिटर्मिनेंट दे दे, यहाँ पे कोई जैसे ये टू ए बी सी दे रखा है ना, यहाँ पे लैम्डा डाल दे और बोले कि find the value of lambda. जैसे अभी हमने ये डाला है ना, यहाँ पे एफ एक्स डाल दिया है और बोलेगा find the value of f x. इस टाइप का क्वेश्चन हो सकता है। या फिर क्या बोलेगा कि एफ एक्स के जगह नीचे एफ एक्स के चार ऑप्शंस दे रखे होंगे, बोलेगा f x is this this this, तो तुम इसे सॉल्व करोगे तभी तो एफ एक्स निकाल पाओगे। और सॉल्व कैसे करोगे, यहाँ पे सीधे ऐसा तो नहीं करेंगे कि हम रो वाइज या कॉलम वाइज इसको एक्सपेंड करने बैठ जाएंगे, तब तो हमारा सारा टाइम ही निकल जाएगा। हमें करना क्या होगा, प्रॉपर्टी लगाना होगा। ठीक है, मैंने इसको कोई किसी दूसरे मेथड से सॉल्व कर दिया। मेरे दिमाग में उस बार जब मैं इसे लिख रहा था तो वो मेथड आया तो मैंने उसको उस मेथड से सॉल्व कर दिया। फिर अभी मैं तुम्हें जब यहाँ पे तुम्हारे लिए video बना रहा हूँ तो फिर मुझे ये दूसरा मेथड मैं क्लिक कर गया तो मैंने इसे सॉल्व कर दिया, तो ये एक्चुअल ज्यादा शॉर्टकट हो गया। ठीक है, ये मुझे डायरेक्ट ही दिख गया कि ये तो डायगोनल मैट्रिक्स दे रखा है या डायगोनल मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट दे रखा है, तो मैंने डायरेक्ट ही क्या किया, डायगोनल मैट्रिक्स के एलिमेंट को मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ पे मैंने क्या किया है कि इस तीन को जीरो बनाया, तो फिर उसके बाद फर्स्ट कॉलम के लॉन्ग एक्सपेंड किया तो ये थ्री बाई थ्री का ऑर्डर का डिटर्मिनेंट आ गया। फिर इसमें हमने क्या किया, फिर फर्स्ट रो के लॉन्ग एक्सपेंड किया, तो ये थोड़ा ज्यादा कैलकुलेटिव हो गया। तो तुम ऐसे छोड़ दो जैसे अभी मैंने तुम्हें समझाया, ऐसे सॉल्व कर लो। ये पता चलेगा तब जब तुम क्वेश्चन का प्रैक्टिस करोगे। ठीक है, अब बच्चों आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है, ये जो है ना एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, बस थोड़ा तुम्हें यहाँ पे ना ध्यान देना होगा। जैसे क्या बोल रहा है कि इसमें बोल रहा है कि शो that, ये शायद एनसीईआरटी के मिसलेनियस का क्वेश्चन है, I think miscellaneous का ही है क्वेश्चन। ठीक है, तो इसमें देखो क्या है, यहाँ पे क्या बोल रहा है कि show that B plus C whole square B A C, ये डिटर्मिनेंट दे रखा है, बोला है कि इसके इक्वल प्रूफ करो। ठीक है, तो कैसे करेंगे प्रूफ, उसका तुम्हें मतलब आ, क्या करेंगे, पहला कौन सा प्रॉपर्टी लगाएंगे, सेकंड कौन सा लगाएंगे, थर्ड कौन सा लगाएंगे, तो ये कभी नहीं बोलेगा। ठीक है, ये हमें कोई फॉर्मूले से नहीं आ जाएगा, ये सिर्फ पता चलेगा प्रैक्टिस से।
तो प्रैक्टिस करोगे तुम्हें खुद ही क्लियर होगा या खुद ही दिमाग में आ जाएगा। जब तुम फर्स्ट स्टेप लगाते हो ना, Maths में क्या होता है कि हम डाउन द लाइन दो चार स्टेप हमारे दिमाग में रहता है कि अच्छा हम ऐसे कर लेंगे तो फिर ऐसे हो जाएगा, अच्छा ऐसे कर लेंगे तो चलो ऐसे करना चाहिए। तो मतलब इस टाइप का ना थोड़ा हमारे दिमाग में बनेगा तब जब तुम प्रैक्टिस करोगे। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि आर वन को हमने चेंज किया। क्या किया, आर वन को ए से मल्टीप्लाई कर दिया, are to को बी से मल्टीप्लाई कर दिया, आर थ्री को सी से मल्टीप्लाई कर दिया। अब कोई बच्चा बोलेगा कि ऐसा दिमाग में कहाँ से आ गया कि आर वन को ए से मल्टीप्लाई करना, are to को बी से करना, आर थ्री को सी से करना। तो वही बार बार मैं बोल रहा हूँ प्रैक्टिस करो। ये दिमाग में कहाँ से आ गया वो बता दे रहा हूँ। अगर तुम आर वन को ए से मल्टीप्लाई करोगे ना तो यहाँ पे क्या होगा, इसको आर वन को ए से मल्टीप्लाई करो, are to को बी से और आर थ्री को सी से। तो रो को हमने ए से मल्टीप्लाई किया, रो को ए बी सी से मल्टीप्लाई किया, तो, तो कॉलम में क्या होगा कि कॉलम में ए आ जाएगा कॉमन। मतलब रो को ए से किया मल्टीप्लाई, फर्स्ट रो को, सेकंड रो को बी से किया, थर्ड रो को सी से किया। तो रो वाइज हमने ए से मल्टी ए बी सी से मल्टीप्लाई किया, तो तुम देखोगे कि column wise A B C common आ जाएगा। समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं? जैसे अभी नहीं समझ में आया तो ये देखो, हमने अगर पहले रो को ए से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ ए से डिवाइड भी करना होगा, तभी तो बैलेंस होगा, तभी तो तुम फर्स्ट रो से ए बाहर निकालोगे तो ए और ए कैंसिल होकर ओरिजिनल डिटर्मिनेंट आएगा। तो हमने ए बी सी यहाँ पे डिवाइड कर दिया, क्यों? Because ये ए कहाँ से आया? Because हमने फर्स्ट रो को ए से मल्टीप्लाई किया। ये बी कहाँ से आया? Because हमने सेकेंड रो को बी से मल्टीप्लाई किया। ये सी कहाँ से आया? Because हमने थर्ड रो को सी से मल्टीप्लाई किया। ठीक है, अब हमने यहाँ पे वन अपॉन ए बी सी कर दिया, फर्स्ट रो को, सेकेंड रो को, थर्ड रो को ए बी सी से मल्टीप्लाई कर दिया। अब बच्चे देखो क्या है, मैंने क्या बोला कि रो वाइज तो हमने ए बी सी से मल्टीप्लाई किया, अब कॉलम वाइज हमने ए बी सी कॉमन निकाल लिया। देखो फर्स्ट कॉलम में ए कॉमन आ गया, सेकंड कॉलम में बी कॉमन आ गया, थर्ड कॉलम में सी कॉमन आ गया। तो हमने कॉलम वाइज क्या किया, ए बी सी बाहर निकाला। तो जैसे ही हमने कॉलम वाइज ए बी सी बाहर निकाला तो ये जो ए बी सी बाहर लिखा ये कैंसिल होके हमें ये डिटर्मिनेंट आ गया। ठीक है, यही लिखा मैंने, taking A B C, A B and C common from C one, C two, C three. ठीक है, तो हमें क्या मिल गया, B plus C whole square, A square, A square. देख लो यहां से हमने ए कॉमन निकाला तो क्या मिलेगा, B plus C whole square, B square C square हो गया। ये क्या हो गया, A square C plus A whole square, ये सी स्क्वायर, ये हो गया ए स्क्वायर बी स्क्वायर, ये प्लस बी का होल स्क्वायर। अब हमने क्या किया कि सी वन को चेंज किया, फर्स्ट कॉलम को चेंज किया। क्या किया, फर्स्ट कॉलम को change, C one minus C three कर दिया। फिर सेकंड कॉलम को हमने चेंज किया, C two minus C three कर दिया। अब कोई बच्चा बोलेगा कि ये कहां से आ गया दिमाग में कि फर्स्ट कॉलम को हमने C one minus C three कर दिया, C two minus C three कर दिया, ये दिमाग में कहां से आ गया? तो ऐसे तुम देखो कि जो हमें प्रूफ करना होता है ना उसको हम देख रहे होते हैं, ऐसा नहीं है कि हम रैंडम शुरू हो गए, हम देख रहे हैं कि हमें क्या प्रूफ करना है। तो हमें ये दिख रहा है ना कि A plus B plus C का तीन फैक्टर बाहर निकलेगा इस डिटर्मिनेंट से, तभी तो A plus B plus C whole cube आएगा। तो तीन फैक्टर आएगा, मतलब कि या तो तीन बार A, A plus B plus C common आएगा इस डिटर्मिनेंट से। तो अगर हमने ऐसा किया ना C one minus C three, तो यहाँ पे देखो ये क्या होगा, B plus C whole square minus A square. तो इस पर आप A plus B plus C का होल स्क्वायर लगाओगे, ये क्या होगा, B plus C whole square minus A square. तो ये क्या होगा, B plus C minus A into B plus C plus A, B A square minus B square का फॉर्मूला लगाओगे तो ये जीरो हो जाएगा। ये क्या होगा, C square minus A square, जैसे यहाँ पे क्या आएगा, ये ऐसे आएगा ना, C one minus C three करोगे तो आएगा ना C square minus A plus B का होल स्क्वायर। तो इसको तुम लिख सकते हो ना C minus A minus B, और यहाँ क्या लिख सकते हो C plus A plus B. तो ये आ गया ना, जनरेट हो रहा है, समझ रहे हो बात को। तो यहाँ पे अगर तुम इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या होगा, यहाँ पे देख लो क्या होगा, B plus C whole square minus A square C one minus C three, यहाँ से सब्ट्रैक्ट करोगे ए स्क्वायर, तो ये क्या होगा B plus C minus A, और यहाँ क्या हो जाएगा B plus C plus A. तो फिर ये प्लस बी प्लस सी ये फिर जनरेट हो रहा है, और ये जीरो इंटू जीरो, तो यहाँ ये जीरो इंटू जीरो, तो जीरो को तुम नहीं लिख सकते हो, zero into A plus B plus C, तो यहाँ भी आ गया, मतलब टी फर्स्ट कॉलम में A plus B plus C common दिख रहा है हमें। तो हम क्या कर सकते हैं, A plus B plus C को बाहर निकाल सकते। ये पता कैसे चल रहा है, ये पता चल रहा है हमें क्वेश्चन जब सॉल्व करोगे तो खुद ही तुम्हें पता चलेगा कि अब क्या करें, अब क्या करें। तो समझ में आ रही है बात ना, C one minus C three कर दिया तो फिर यहाँ पे एक जनरेट हो गया ये दो टर्म, फिर C one B square minus B square किया तो जीरो, तो जीरो को हमने zero into A plus B plus C लिख दिया, और फिर यहाँ क्या जनरेट हो गया C square minus A plus, यहाँ क्या हो रहा है बी प्लस सी का होल स्क्वायर, अच्छा C square minus A plus B का होल स्क्वायर, ये क्या हो गया C minus A minus B C plus A plus B, ऐसे जनरेट हो गया। तो इसका मतलब क्या हो गया कि फर्स्ट कॉलम में क्या आ जाएगा A plus B plus C common आ जाएगा। देख लो इसी लाइन पे, सेम लाइन पे जब तुम C two minus C three करोगे तो ये जीरो हो जाएगा, यहाँ क्या हो जाएगा C plus A whole square minus B square, तो फिर तुम इसको क्या लिख सकते हो C plus A minus B into C plus A plus B, फिर यहाँ C square minus A plus B का होल स्क्वायर हो जाएगा, तो फिर लिखोगे C minus A minus B C plus A plus B, तो इसका मतलब सेकेंड कॉलम में भी A plus B plus C वाला टर्म आ जाएगा कॉमन। तो हम फर्स्ट कॉलम में भी A plus B plus C का टर्म कॉमन आ जाएगा, सेकेंड टर्म में, में भी क्या हो जाएगा कॉलम में भी A plus B plus C का टर्म कॉमन आ जाएगा, तो दोनों को बाहर निकालेंगे तो A plus B plus C का होल स्क्वायर बाहर आ जाएगा। समझ रहे हो ना बात को? तो यही काम हमने यहाँ पे किया, देख लो।
तो ये हमें मिल गया b plus c whole square minus a square zero, ये c square minus a plus b square. ये कब मिला? जब हमने c one minus c three किया। ये कब मिला? जब हमने c two minus c three किया, ठीक है। Taking a plus b plus c common from c one and c two. यहाँ क्या आ रहा है, ये जीरो को तुम लिख सकते हो ना, लिख सकते हो ना zero into a plus b plus c, यहाँ लिख सकते हो ना a plus b plus c, ऐसे लिख सकते हो ना। अब यहाँ देख लो, फर्स्ट कॉलम से a plus b plus c को बाहर हमने निकाला, सेकंड कॉलम से हमने a plus b plus c को बाहर निकाला, तो यहाँ हमें क्या मिल गया, a plus b plus c का होल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ क्या बचा फर्स्ट कॉलम में, b plus c minus a, ये जीरो बच गया। यहाँ क्या बचा, c minus a minus b, यहाँ जीरो हुआ। ये क्या बचा, c plus a minus b, ये क्या हुआ, c minus a minus b. Third column तो चेंज होगा नहीं, ठीक है। अब हमने क्या किया कि इसमें क्या किया कि थर्ड रो को चेंज किया। थर्ड रो में क्या चेंज किया कि सेकेंड रो फर्स्ट रो को ऐड करके थर्ड रो में सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब कोई बच्चा बोलेगा कि फिर ये कहां से पता चल गया, तो ये मुझे ना थर्ड कॉलम से हिंट मिला। कैसे थर्ड कॉलम से हिंट मिला कि अगर मैं a, a square plus b square इस दो को ऐड करके a plus b whole square से सब्ट्रैक्ट कर दूं तो ये सिंप्लीफाइड टर्म हो जाएगा, मतलब टू ए बी आ जाएगा, ये सिंप्लीफाई हो जाएगा ना। इस दो को ऐड करके अगर मैं a plus b whole square से सब्ट्रैक्ट करूं तो यहां क्या बचेगा, टू ए बी बचेगा। तो ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ यही मैं अप्लाई कर दूं, बाकी अगर मैं रो वाइज अप्लाई करूंगा तो इधर भी चेंज होगा, इधर भी चेंज होगा। तो हिंट यहां से मिल रहा है मुझे, यहां से क्या हिंट मिल रहा है कि थर्ड रो को चेंज करो, थर्ड रो को क्या चेंज करो, थर्ड रो में, थर्ड रो से तुम सब्ट्रैक्ट करो, आर थ्री में तुम सब्ट्रैक्ट करो, क्या सब्ट्रैक्ट करो, R one plus R two. तो देखो पहले क्या करेंगे, इन दोनों कॉलम्स को हम, अ, ऐड करेंगे, सॉरी इन दोनों रोज को ऐड करेंगे। इसको और इसको ऐड करोगे तो ये तो b plus c minus a ही रह जाएगा। अब इस टर्म को इस टर्म से सब्ट्रैक्ट करोगे, समझ रहे हो ना, तो सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या हो जाएगा, ये सी सी कैंसिल हो जाएगा, सी सी ए ए कैंसिल हो जाएगा, यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ माइनस बी है, यहाँ से एक और माइनस बी आएगा तो माइनस टू बी हो जाएगा। ये फर्स्ट रो सेकेंड रो तो चेंज हो नहीं रहा है, ठीक है। अब इस दो को ऐड करोगे तो यही टर्म हो जाएगा। अब इसको सब्ट्रैक्ट करना है इसमें से, तो क्या होगा, सी सी कैंसिल, और ये क्या होगा, माइनस टू ए हो जाएगा, और फिर ये माइनस बी है, जब सब्ट्रैक्ट करोगे तो प्लस बी, तो बी बी भी कैंसिल हो जाएगा, तो ये माइनस टू ए हो गया। यहाँ क्या बच गया, टू ए बी, यहीं से तो हमें हिंट मिला यहाँ से, तो ये टू, टू ए बी हो गया। अब मुझे क्या दिख रहा है कि थर्ड रो में, थर्ड रो में टू कॉमन है तो टू हमने बाहर निकाल दिया, ठीक है। उसके बाद टू बाहर निकाल दिया। उसके बाद हमने क्या किया कि फर्स्ट कॉलम को हमने ए से मल्टीप्लाई कर दिया और सेकंड कॉलम को हमने बी से मल्टीप्लाई कर दिया। और फिर कोई बच्चा बोलेगा कि फिर ये कहां से पता चल गया, तो इसका ये मैं हिंट दे रहा हूं कि अगर तुमने फर्स्ट कॉलम को तुमने ए से मल्टीप्लाई किया ना, तो ये देखो क्या होगा, ये A B plus C A minus A square होगा, और अगर तुम इसको ऐड करोगे तो ये ए स्क्वायर वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ देखो अगर तुम यहाँ ए ऐड करो, मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस टू ए बी, यहाँ ऐड करोगे तो ये जीरो हो जाएगा। तो ऐसे ही हिंट मिलता है हमें, समझ रहे हो बात को। ये तब होगा जब तुम इसको प्रैक्टिस करोगे। तुम देख, मैंने क्या बोला कि अगर तुम फर्स्ट कॉलम को ए से मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या होगा, A B plus A C minus A square, और अगर मैं ये ऐड कर दूं तो ये स्क्वायर वाला टर्म यहां से गायब हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद इसको भी ए से मल्टीप्लाई करूं तो ए से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये तो जीरो ही रह जाएगा। यहां ए से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये माइनस टू ए बी, और जब इसको ऐड करूंगा तो ये टू ए बी, तो ये दो कॉलम, फर्स्ट कॉलम का दो एलिमेंट जीरो आ जाएगा, ठीक है। और अगर मैंने सेकंड कॉलम को बी से मल्टीप्लाई किया तो ये जीरो हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, B C plus A B minus B square, इसको ऐड किया तो क्या हो जाएगा, फिर ये कैंसिल हो जाएगा, फिर ये क्या हो जाएगा, टू ए बी ऐड किया तो फिर यहां जीरो हो जाएगा, मतलब सिंप्लीफाई हो रहा है। तो इसका मतलब क्या, हमने पहले फर्स्ट कॉलम को हमने ए से मल्टीप्लाई किया, सेकंड कॉलम को बी से मल्टीप्लाई किया। तो अगर मैंने फर्स्ट कॉलम को ए से किया मल्टीप्लाई, सेकंड कॉलम को बी से मल्टीप्लाई किया, तो यहाँ डिवाइड भी करना होगा बैलेंस करने के लिए। तो देख लो ए बी से हमने डिवाइड कर दिया, यहां से टू बाहर निकाल दिया, ठीक है। तो यहां से टू अभी बाहर निकाला है तो ये टू क्यों लिखा है इसमें, ठीक है। अच्छा ये टू, चलो या तो एक काम करो, इस टू को हटा दो, इस टू को हटा दो और इस टू को हटा दो, ठीक है। तो यहां से हमने टू को बाहर निकाल दिया। अब हमने क्या किया, वही सी वन को चेंज किया, C one plus C three कर दिया, फिर सी टू को चेंज किया, C two plus C three कर दिया। तो ये ए स्क्वायर ये स्क्वायर कैंसिल हो गया, ठीक है। यहां क्या आ जाएगा, बी स्क्वायर, देख लो इसमें ज्यादा लिखना था इसीलिए मैं सॉल्व नहीं कर रहा हूं, ठीक है। यहां पे क्या हो गया देख लो, जब तुम इस दो को C one plus C three करोगे तो ये स्क्वायर कैंसिल हो जाए, क्या बचेगा, A B plus A C. या देख लो A B plus A C बचा, ये बी स्क्वायर यहाँ जीरो प्लस बी स्क्वायर, तो यहाँ बी स्क्वायर आ गया। फिर यहाँ क्या होगा, ए बी और माइनस ए बी यहाँ जीरो हो गया। अब जब इसको ऐड करोगे तो ये क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर और ये बी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा, B C plus A B, B C plus A B, और ये minus A B plus A B zero हो गया, और यहाँ क्या बच गया, A square B square A B, ये तो ऑलरेडी रह जाएगा। ऐसा करने से बेनिफिट क्या हो गया कि हमारा जो थर्ड रो है ना, थर्ड रो, इस थर्ड रो का दो एलिमेंट जीरो हो गया। अब हम क्या कर सकते हैं कि जब थर्ड रो का दो एलिमेंट जीरो हो गया तो हमने थर्ड रो के लॉन्ग एक्सपेंड कर दिया, तो उससे क्या होगा कि ये टू बाई टू ऑर्डर का डिटर्मिनेंट आ जाएगा। तो देखो एक्सपेंड करने के लिए पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव, ये पॉजिटिव, इसका साइन पॉजिटिव होगा तो ये और ये हट जाएगा।
ए बी रह जाएगा, और यहाँ पे क्या बच गया, ये टू बाई टू ऑर्डर का डिटर्मिनेंट हो गया, ये ए बी ये बी कैंसिल हो गया, ठीक है, ये टू लिखा हुआ बच्चे, ये यहाँ पे ये कुछ नहीं लिखा है, ये A B A B cancel हो जाएगा, तो यहाँ क्या बचेगा, two A plus B plus C का होल स्क्वायर, ये डिटर्मिनेंट बचा। अब फिर इस डिटर्मिनेंट में देखो क्या है, इस डिटर्मिनेंट में जो पहला रो है ना उससे फिर एक कॉमन आ जाएगा और दूसरे रो से बी कॉमन आ जाएगा। देख लो फर्स्ट रो में है ना ए, ए कॉमन है और सेकेंड रो में बी कॉमन है, तो हमने फर्स्ट रो से ए कॉमन निकाला, taking A and B common from R one and R two, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, two A B, A plus B plus C whole square हो गया। यहाँ क्या बचा, बी प्लस सी, यहाँ क्या बचा ए, यहाँ क्या बचा बी, यहाँ क्या बचा सी प्लस ए। अब ये तो टू बाई टू ऑर्डर का डिटर्मिनेंट हो गया, अब तो इसको हम डायरेक्ट इवेलुएट कर सकते हैं। तो ये हो गया two A B, A plus B plus C whole square, इस दो को मल्टीप्लाई किया तो क्या होगा, B plus C into C plus A, ये माइनस ए बी आ गया, ठीक है। अब ये टू ए बी ये एज इट इज लिख दिया, अब इसको मल्टीप्लाई किया तो ये क्या हो जाएगा, B C plus A B plus C square plus A C, और ये माइनस ए बी ऑलरेडी लिखा है, ये ए बी ये ए बी कैंसिल हो गया। अब ये जो तीन एलिमेंट बचा ना, ये तीन एलिमेंट, इसमें सी कॉमन है तो सी को हमने बाहर कर दिया, तो क्या हो गया टू ए बी सी, ये क्या हो गया A plus B plus C whole square, यहाँ क्या बच गया बी प्लस सी, यहाँ सी बचा, यहाँ ए के बचा, ये दोनों मल्टीप्लाई होके क्या हो गया A plus B plus C whole cube, जो कि हमारा हेंस प्रूफ हो गया, ठीक है ना। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर, अ, क्या था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ये भी सॉल्व हो गया, ठीक है बच्चों। तो अब क्या है कि तुम्हें करना क्या है, तुम्हें सबसे पहले बात, हाँ एक बात मैं पहले बता दूं कि हमारा एनसीईआरटी से डिटर्मिनेंट और मैट्रिसेस चैप्टर कंप्लीट है, समझ रहे हो ना बात को। एनसीईआरटी से डिटर्मिनेंट और मैट्रिसेस चैप्टर हमारा कंप्लीट है। तो तुम करोगे क्या कि एक एक क्वेश्चन तुम अब कर सकते हो सॉल्व। देखो तुम्हें मैं दिखाता हूं डिटर्मिनेंट में, मैट्रिक्स तो कब का कंप्लीट है, डिटर्मिनेंट के फर्स्ट चैप्टर पे आ जाओ, ये सब प्रॉपर्टीज ये देख लेना, ये सब बिल्कुल बच्चा क्वेश्चन है, एक्सरसाइज 4.1 कर लेना सॉल्व, और प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट ये सब देख लेना है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है ये सब। ये सब प्रॉपर्टीज वगैरह जो मैंने तुम्हें एक्सप्लेन किया वो सारी प्रॉपर्टीज यहाँ लिखी हुई है, ये सब देख लो, ये सब करो प्रैक्टिस बैठ के। ये क्वेश्चन ऑलरेडी मैंने करा दिया है, ठीक है। अभी एक पीडीएफ और मैं सेंड करूंगा तुम्हें, अगर कल टाइम मिला तो कल भी मैं सेंड करूंगा एक पीडीएफ, वो भी पीडीएफ सिर्फ क्वेश्चन का होगा। आज जो मैं पीडीएफ अभी तुम्हें सेंड करूंगा, ये जो पीडीएफ है ये भी क्वेश्चन का था, ठीक है। अभी नेक्स्ट एक और पीडीएफ, उसमें भी मैं सिर्फ क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, उसके बाद फिर हम डिटर्मिनेंट के नेक्स्ट टॉपिक में आएंगे। अब बच्चों तुम्हें करना क्या है बेटा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझ जाओ पहले। एक्सरसाइज 16 जो है ना ये देख लो, ये एग्जाम्पल 16 दिख रहा है, ये एग्जाम्पल 16, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसे रट जाना, ये बोर्ड में अक्सर पूछता है, ठीक है। इस क्वेश्चन को मैं एक बार एक्सप्लेन करूंगा, जो नेक्स्ट पीडीएफ उसमें ये मैं क्वेश्चन लूंगा, ठीक है। एग्जाम्पल 16 पेज नंबर 118, ठीक है। 4.2 बैठ के तुम सॉल्व करो, ठीक है। किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो पूछो, ये बैठ के सारे क्वेश्चन सॉल्व करो, ठीक है। एरिया बचा है, सॉरी एरिया भी बचा क्या है, एरिया तो ऑलरेडी मैंने 11th क्लास में बता रखा है, बताया ना कि एक ट्रायंगल का एरिया कैसे लिखते हैं डिटर्मिनेंट के फॉर्म में, ये तो ऑलरेडी 11th क्लास में मैंने डिस्कस कर रखा है, तो ये तो ऑलरेडी तुम्हारा कंप्लीट है। माइनर्स एंड कोफैक्टर्स ये सब डिटेल से बता रखा है, ये सब तुम बैठ के करो सॉल्व। एक्सरसाइज 4.4 करो, adjoint and inverse of matrix ये सब ऑलरेडी बता रखा है, ये सारे एडजॉइंट एंड इनवर्स के प्रॉपर्टीज ये सब बता रखे हैं तुम्हें। एक्सरसाइज 4.5 करो, ठीक है। Application of determinant and matrices ये भी डिस्कस किया हुआ है। मिसलेनियस एग्जांपल्स कर जाओ, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन को भी मैं जो नेक्स्ट पीडीएफ है उसमें इस क्वेश्चन को भी लूंगा मैं, ठीक है। उसके बाद ये सब बैठ के क्वेश्चन करो। अच्छा, ये क्वेश्चन अभी हमने किया, देखो ये एग्जाम्पल है ना 32 हमने किया अभी, देखो ये जो लास्ट क्वेश्चन है ना, ये एग्जाम्पल 32 किया हमने। इसमें ए प्लस बी हमने लिया है, ए बी सी की जगह यहाँ क्या दे रखा है, एक्स वाई जेड, समझ रहे हो ना बात को। सेम क्वेश्चन अभी हमने किया ये एग्जाम्पल 32, तो ये करो। मिसलेनियस एक्सरसाइज सॉल्व करो बैठ के। अब तुम बोलो कि आप मिसलेनियस एक्सरसाइज पूरा सॉल्व करके पीडीएफ बना के video बना के मुझे सेंड कर दो, तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। किसी भी टीचर से पढ़ लो, दुनिया किसी भी कोने में चले जाओ, एंड किसी भी बुक का तुम्हें एक एक क्वेश्चन कोई नहीं कराता है, ठीक है। मैं, मेरी कोशिश क्या है कि मैं सारे डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन जो है ना वो मैं कलेक्ट करके तुम्हें सॉल्व करके दिखा दूं, बट एक एक क्वेश्चन पॉसिबल नहीं है कि मैं बैठ के video बना के एक एक क्वेश्चन सॉल्व करूं। ये सारे क्वेश्चन बच्चे करो। ये भी क्वेश्चन करा रखा है, क्वेश्चन नंबर 11 देखो, ये जो है ना 11 हमारा, ये भी करा रखा है। ये सब बैठ के क्वेश्चन तुम लोग सॉल्व करो, ठीक है। अब तुम करोगे क्या कि एनसीईआरटी से हमारा मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट कंप्लीट है, तो अब तुम, तुम्हें क्या करना है, तुम्हारा होमवर्क क्या है कि तुम एनसीईआरटी सॉल्व करोगे और जो डाउट होगा ना वो क्वेश्चन नंबर मुझे सेंड कर देना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर मुझे सेंड कर देना, तो मैं क्या करूंगा कि उसको अगर मुझे लगेगा कि क्वेश्चन बताने लायक है तो मैं उसे पीडीएफ में इंक्लूड कर दूंगा। जितना जल्दी कल मैं बनाऊंगा पीडीएफ, तो आज जब तुम video देख रहे होगे ना तो उस दिन और उसके अगले दिन तक तुम्हारे पास टाइम होगा, ठीक है। जो भी डाउट है ना तुम्हारे पास उसका तुम मुझे सेंड कर देना, पीडीए क्वेश्चन नंबर व्हाट्सएप कर देना, मैं उसको पीडीएफ में सॉल्व कर दूंगा। अगर मुझे लगेगा कि सॉल्व करने लायक क्वेश्चन है तो सॉल्व कर दूंगा, और अगर लगेगा कि सॉल्व करने लायक क्वेश्चन नहीं है तो मैं तुम्हें सिर्फ व्हाट्सएप पे ही उसे एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। तो एनसीईआरटी से हमारा मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट कंप्लीट है, ठीक है। नेक्स्ट पीडीएफ क्वेश्चन का ही होगा, ठीक है। फिर ओके।